Hello and welcome back everyone. दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे yes bank के शेयर के बारे में। देखिए थ्री परसेंट की करेक्शन के साथ ट्वेंटी रुपीस के प्राइस पे आज ये क्लोज हुआ है। देखिए पिछले दो ढाई सालों में इस शेयर ने इन्वेस्टर्स को काफी ज्यादा पकड़ के रखा, बांध के रखा, फंसा के रखा। 2020 के एंड से लेके 2022 के एंड तक लगभग दो सालों तक ये 12 से 15, 12 से 17, 12 15 के बीच में ट्रेड करता रहा। दिसंबर 2022 में इसमें ब्रेकआउट देखने को मिला और इसका प्राइस 17 रुपीस से बढ़कर एकदम से दो तीन दिनों में 25 तक पहुंच गया। तो 25 से वापस एक शार्प रिवर्सल आया, प्रॉफिट बुकिंग आई दिसंबर एंड में और वहां से फिर से हमें एक बाउंस बैक देखने को मिला है और आज की डेट में आपको ट्वेंटी रुपीस के प्राइस पे मिल रहा है। तो एज एन इन्वेस्टर आपको इस शेयर में क्या करना चाहिए, आपको बने रहना चाहिए या इस शेयर में और ज्यादा एडिशंस करनी चाहिए, ये सारी चीजें जो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। इसके अलावा इसकी फंडामेंटल्स पे नजर डालेंगे, टेक्निकल चार्ट पर नजर डालेंगे। उसके अलावा जेसी फ्लावर जो एक एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है उसके साथ इस कंपनी का क्या अपडेट है, और एक बार जब yes bank अपने स्ट्रेस्ड एसेट्स को जेसी फ्लावर एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को ट्रांसफर कर देगी उसके बाद इसके फंडामेंटल्स कैसे इंप्रूव होंगे, तो ये सारी चीजें जो आज की इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले दो मिनट के अंदर टेक्निकल्स पर नजर डाल लेते हैं किस तरह का यहाँ पैटर्न बन रहा है। देखिए दो साल आपको मैंने बताया, लगभग दो साल ये बारह से पंद्रह सत्रह के बीच में घूमता रहा। काफी टाइम इन्वेस्टर्स की इसने काफी ज्यादा पेशेंस टेस्ट करी, काफी सारे इन्वेस्टर्स ने इस, इस दो साल के दौरान इसमें अपनी पोजीशन बनाई, काफी सारे शेयर्स एक्यूमुलेट करे हैं, लेकिन शेयर ने बिल्कुल भी बढ़ने का नाम नहीं लिया। फिर उसके बाद दिसंबर 2012 में जब इसमें एक शार्प ब्रेकआउट आया तो सीधा सत्रह से शेयर पच्चीस पे जाकर रुका। पच्चीस के प्राइस पे ज्यादा टाइम सस्टेन नहीं कर पाया, वहां से सेल ऑफ देखने को मिला है। तो टेक्निकल चार्ट पर अगर हम देखें तो यहां से अभी भी एक ये राइजिंग ट्रेंड में है, अपवर्ड ट्रेंड में है। यहां पर अगर आप एक ट्रेडर हो, स्टॉप लॉस लेके चलना चाहते हो तो नाइनटीन रुपीज के नीचे का स्टॉप लॉस बनता है। नाइनटीन रुपीज की ये नीचे निकलता है तो शेयर वापस से गिर के फिर पंद्रह रुपीज के आसपास आके ही रुकेगा। तो टेक्निकल चार्ट पर नाइनटीन रुपीज का लेवल जो है वो इंपॉर्टेंट है। नाइनटीन रुपीज के नीचे शेयर में ब्रेकडाउन आ सकता है और वापस पंद्रह पे जाके रुक सकता है। चलिए एक बार अब नजर डालेंगे इसके फंडामेंटल्स पर। देखिए फंडामेंटल्स, इसकी बुक वैल्यू आज के डेट में है थर्टीन पॉइंट फाइव रुपीज और करंट मार्केट प्राइस है ट्वेंटी रुपीज का, तो one point five time book value पे मिल रहा है। वैल्यूएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे पर्सनल ओपिनियन में ये शेयर फुल्ली प्राइस्ड है, जो इसकी वैल्यूएशन एकदम जस्टिफाइड है। यहाँ पे आपको ये शेयर बिल्कुल भी सस्ता नहीं मिल रहा है, फुल प्राइस पे आपको मिल रहा है। और ये ओपिनियन मेरा कहां से बनता है, ये ओपिनियन बनता है इसकी वैल्यूएशन को इसके पीयर्स के साथ कंपेयर करके। देखिए इसको हम कंपेयर करें अगर बड़े बैंक्स के साथ तो कर नहीं सकते, H D F C, I C I C I, Kotak Mahindra, वो तो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे ट्रेड करते हैं और उनका बिजनेस भी इस बैंक के कंपैरेटिवली काफी ज्यादा बड़ा है। तो अगर हमें इसको कंपेयर करना है तो इसको हम कंपेयर कर सकते हैं आईडीबीआई बैंक से, इंडसइंड बैंक से। तो इसका current price to book value IDBI bank के आसपास ही है, वन पॉइंट फोर का आईडीबीआई बैंक का, इसका वन पॉइंट फोर नाइन का है। इंडसइंड बैंक का यहाँ पर टू का प्राइस टू बुक वैल्यू है। तो वैल्यूएशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एकदम करेक्ट प्राइस पे आपको मिल रहा है, फुल प्राइस पे मिल रहा है। ना तो ये शेयर ओवर वैल्यूड है ना ही अंडर वैल्यूड है, ऐसा ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। आज की डेट में आपको ये एकदम फेयर वैल्यूएशन पे मिल रहा है। तो यहां से इस शेयर में देखिए टेक्निकल तो हमने डिस्कस कर लिया, यहां से फंडामेंटल्स के बेसिस पे शेयर में तेजी तब आएगी जब इस कंपनी का बिजनेस, जब इस बैंक के बिजनेस यहां से इंप्रूव होगा, बैंक ज्यादा प्रॉफिटेबिलिटी रिपोर्ट करेगा, इस बैंक की जब क्रेडिट रेटिंग इंप्रूव हो जाएगी, जब इस बैंक को फंड्स रेज करने में ज्यादा समस्या नहीं आएगी, तब आपको इसका शेयर प्राइस यहां से ऊपर जाता हुआ दिखेगा। चलिए सबसे पहले नजर डालेंगे इसके पीएनएल पे। जो हमारा मेन फोकस रहेगा वो है ग्रोस एनपीए पे। देखिए ग्रोस एनपीए इस बैंक के अप्रॉक्सीमेटली 13% थे सितंबर 2022 क्वार्टर में। तो जो 13% का ग्रोस एनपीए का नंबर है काफी बड़ा नंबर है। इसको अगर हम कंपेयर करें एचडीएफसी बैंक से, जिसका ग्रोस एनपीए सिर्फ 1% का, तो आप, तो आप समझ सकते हो कि yes bank की एसेट क्वालिटी कितनी ज्यादा खराब है। चलिए बात करते हैं ये एसेट क्वालिटी इंप्रूव कैसे होगी और कब इंप्रूव होगी। देखिए, देखिए yes bank का प्लान है अराउंड 48,000 करोड़ के जो इसके एनपीएज हैं, ग्रोस एनपीए है, उन एसेट्स को ये सेल करने वाला है जेसी फ्लावर एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को। और जब ये डील कंप्लीट हो जाएगी, जब ये स्ट्रेस एसेट्स जो है इसके ये सेल हो जाएंगे, तो सेल वैल्यू का लगभग 15% इसको अपफ्रंट कैश के रूप में मिल जाएगा, जिसकी वैल्यू बनती है अप्रॉक्सीमेटली 1678 करोड़ रुपीस। और बाकी का जो 85% अमाउंट ड्यू होगा वो जेसी फ्लावर जो कंपनी है वो इसको, वो इसको फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टीएथ नवंबर के बीच में जितना वो ऐसा रिकवर कर पाएंगे एनपीए से, उसके, उसमें जो भी इनका शेयर बनेगा वो इन्हें देंगे। तो देखिए जब ये स्ट्रेस एसेट ट्रांसफर हो जाएंगे तब इसकी एसेट क्वालिटी काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएगी। जो करंट नंबर है इसका ग्रोस एनपीए का 13% का, वो रिड्यूस होकर 2% पे आ जाएगा। तो जब ग्रोस एनपीए इतना ज्यादा रिड्यूस हो जाएगा वो फंडामेंटली इस कंपनी के लिए, इस बैंक के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव होगा। लेकिन घूम फिर के बात ये आ जाती है कि देखिए जो ग्रोस एनपीए ट्रांसफर हो जाएगा उसके अगेंस्ट जो प्रोसीड्स भी मिल जाएंगे वो तो देखिए हिस्टोरिकल बात है, वो जो पीछे हो चुका है उसके बेसिस पे आगे स्टॉक का प्राइस नहीं बढ़ेगा। स्टॉक का प्राइस कब बढ़ेगा? जब ये कंपनी बिजनेस में ग्रोथ रिपोर्ट करेगी, प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ रिपोर्ट करेगी, जब इसके फंडामेंटल्स इंप्रूव हो जाएंगे तब आपको इसका शेयर प्राइस काफी तेजी से ऊपर जाता हुआ दिख सकता है। तो अभी देखिए कुछ खास ट्रिगर इस कंपनी में है नहीं, कुछ खास ट्रिगर इसके शेयर प्राइस में बन नहीं रहे जिनके बेसिस पे इसका शेयर प्राइस मूव करे। देखिए जनवरी का मंथ चल रहा है, बहुत ही जल्दी इसके रिजल्ट्स आने वाले हैं। देखते हैं रिजल्ट्स कैसे आते हैं और रिजल्ट्स के बाद मैनेजमेंट कैसी गाइडेंस देती है आगे के लिए, उसके बेसिस पे हम एक फंडामेंटल कॉल भी इस शेयर में जरूर लेंगे। तो आज के प्राइस पे, आज के टेक्निकल चार्ट को देखकर नाइनटीन रुपीज के नीचे का इसमें स्टॉप लॉस बनता है। जब तक शेयर नाइनटीन रुपीज से ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक आप इसमें बने रहिए। नाइनटीन रुपीज से नीचे आता है तो एक बार शेयर में थोड़ी सी गिरावट जरूर आ सकती है।